आपका हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि बिश्व राशी का दिसंबर का जो महिना है हमारे इस साल का आखरी जो महिना है कैसा जाएगा उसका राशी फल बता रहे हैं विश्व राशी के लिए दिसंबर का महिना मध्यम रहने वाला है आपको बोलते समय और वित्य लेन देन में दोनों वक्त काफी सावधानी बरतनी पड़ेगी रिश्व दारों के साथ अपने समंदों को फिर तालो ताजा करने का समय है आप अपने उदेशियों के पूर्ती करने में सफल रहेंगे बसरते इसके लिए आप दूसरों से मदद ले तो दूसरों को यह बताने के लिए ज़्यादा उतावले नहीं हो कि आज आप कैसा महसूस कर रहें बिश्व रासी मतलब मजबूत और जिद्दी लेकिन बैवारी को द्रंडर दिसंबर आपके लिए महिना जो इस्थिर है ऐसे जब वित्तिय की बात आती है तो दिर्ग काली की उजना के लिए अभी समय सबसे अच्छा है विश्व को पारिवारिक समस्व सावधान होना चीए किसी की कटनाई से उसे मदद करके आप दुखी वेक्ति का विस्वास हासल कर सकते हैं अपने बास के साथ बहस मत करें क्योंकि उनके तार्किक तर्कों के विरुद जीतना असंबग है अपने पुराने मित्रों को नहीं भूलें एक पल निकालें और उधारन के लिए एक काफी वगरे पून से मिल लीजिए आपको यदि स्वास अच्छा नहीं लग रहा है तो आपको ऐसी चीज़ों अगतिवितियों करने को मजबूर मत करें अपने आपको जो आपको पसंद नहीं हो अब हम आर्थिक पक्ष के स्विफ बात करें तो इसमें आमदनी के आपको बहुत सारी नहीं मारख खुलेंगे बस आपको काम करते जाना है मानसिक ठकान आपको विफित करेंगी अगर स्वास्त की बात करें तो नौकरी के छेतर में आपको कटीन परिश्रम करना पड़ेगा अगर आप बिजनसमेन है तो आपको लाब होने वाला है दामपत्ति जीवन की बात करें तो आप अपने जीवन साथी की प्यार की गर्माहट में सूस करेंगे और यदि हम आपके गलेशन्शिप की बात करें जो लोग गलेशन्शिप में हैं तो फिर यह मेहना आपके लिए उत्तम है तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट देशिए धन्यवाद